Hello guys, welcome back to micro online service Ashta. दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं एक नई योजना के बारे में। दोस्तों आप सभी ने बहनों के बारे में बहुत सुना होगा, अब मैया के बारे में सुन लीजिए, पूरी जानकारी हम आपको बताने वाले हैं। चलिए यहाँ पर देखेंगे मुख्यमंत्री maiya samman yojana, ये एक योजना आई है, उसके तहत आपको यहाँ पर फॉर्म भरना रहेगा। यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे आर्टिकल का नाम, योजना का नाम मुख्यमंत्री maiya samman yojana, शुरुआत किसने किया है तो यहाँ पर देखेंगे झारखंड सरकार के द्वारा शुरुआत की गई है। लाभार्थी कौन रहेंगे तो झारखंड के मूल निवासी महिलाएं इसके लाभार्थी रहेंगे। लाभ आपको एक हजार रुपये प्रति माह में दिया जाएगा, मतलब आपको साल भर के बारह हजार रुपये दिया जाएगा। आवेदन का जो तरीका है ऑनलाइन भी रहेगा और ऑफलाइन भी रहेगा। यहाँ पर आपकी वेबसाइट भी दी गई है, इसी वेबसाइट से आपका फॉर्म होगा। मुख्यमंत्री maiya samman yojana 2024 झारखंड सरकार के द्वारा महिलाओं को आर्थिक रूप से सहारा देने के लिए इस योजना को बनाया गया है। झारखंड राज्य की महिलाओं को जिनकी उम्र 21 वर्ष से लेकर के 50 वर्ष तक की है, उनको इस योजना का लाभ मिल पाएगा। मतलब इसके तहत सरकार के द्वारा एक हजार रुपये दिया जाएगा महीने का, यानी कि साल भर में इस योजना के तहत आपको टोटल बारह हजार रुपये दिया जाएगा। इस योजना के आवेदन की प्रक्रिया सरकार के द्वारा 3 अगस्त 2024 से लेकर के तो 10 अगस्त 2024 तक की इसमें घोषणा की गई है। मुख्यमंत्री maiya samman yojana जिले के पहले मुख्यमंत्री बहन बेटी के नाम से इसमें दिया गया था, प्रोत्साहन योजना के नाम से इसे जाना जाता था। अब झारखंड सरकार के द्वारा पुनः इसे लॉन्च की गई है। इस योजना का उद्देश्य राज्य की 21 से लेकर के 50 वर्ष की महिला को हर महीने एक हजार रुपए की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। सरकार ने इस योजना के लिए एक आधिकारिक रूप से पोर्टल भी लॉन्च किया है। इसमें आप ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों प्रकार से फॉर्म यहाँ पर अप्लाई कर सकेंगे। यदि आप इस योजना का लाभ लेना चाहती हैं तो 1 से लेकर 18 अगस्त के बीच अपने नजदीकी पंचायत में इस योजना का शिविर लगाया जाएगा। उस शिविर में जाकर के अपना आवेदन करें। आवेदन फॉर्म भरने के बाद इसे आंगनबाड़ी के केंद्रों में जमा किया जाएगा। इसके बाद में 8 से लेकर के 25 अगस्त के बीच आवेदकों की जो जांच है, आवेदन है, उन सभी की जांच की जाएगी और 26 अगस्त को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और महिला बाल विकास मंत्री बेबे देवी के द्वारा लाभार्थी खातों को ट्रांसफर यानी कि पैसा आपको ट्रांसफर कर दिया जाएगा। मुख्यमंत्री maiya samman yojana की पात्रता और शर्तें क्या रहने वाली है ये देख लेते हैं। आवेदक महिला झारखंड की होनी चाहिए, स्थायी मूल निवासी होना चाहिए। दूसरा है महिला की उम्र 21 से लेकर के 50 वर्ष के बीच में होनी चाहिए, तभी आप फॉर्म भर पाएंगे। चलिए इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे तीसरा है पारिवारिक जो आय है आपके 8 लाख से ऊपर नहीं होनी चाहिए, ठीक है। इसके बाद में एक और पॉइंट दिया गया, महिला के पास आधार कार्ड से आपका अकाउंट जुड़ा होना चाहिए, मतलब लिंक होना चाहिए। चलिए इसके बाद में अगला जो पॉइंट दिया गया है, महिला के पास आधार कार्ड, मतदान प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए।
परिवार का नाम झारखंड राज्य अंत्योदय अन्न योजना में दर्ज होना चाहिए, यानी कि गुलाबी, पीला और सफेद या हरा राशन कार्ड आपका होना चाहिए। सभी इच्छुक लाभार्थी महिलाएं जो भी इस योजना का लाभ लेना चाहती हैं, उसमें आवश्यक शर्तें क्या रहेगी, समय समय पर आपको पूरी जानकारी देखना है, तभी आप आवेदन कर पाएंगे। मुख्यमंत्री maiya samman yojana के तहत महत्वपूर्ण दस्तावेज आपके कौन-कौन से लगने वाले हैं, ऑफलाइन फॉर्म या ऑनलाइन फॉर्म में किस प्रकार से आप आवेदन करेंगे, तो यहाँ पर आपको देखना होगा। सबसे पहला आपका जो कार्ड है वो आधार कार्ड है, दूसरा है राशन कार्ड, तीसरा है आपका वोटर आईडी कार्ड। मतलब ये तीनों जितने भी डॉक्यूमेंट है वो सब होना चाहिए। मोबाइल नंबर होना चाहिए, आवेदन पत्र, मतलब मैं आपको दिखाऊंगा आवेदन पत्र भी। यहाँ पर देखेंगे बैंक पासबुक होना चाहिए, पासपोर्ट साइज फोटो होना चाहिए, आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर होना चाहिए और स्व घोषणा पत्र, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। चलिए, मुख्यमंत्री maiya samman yojana का आवेदन फॉर्म भरने में क्या-क्या जानकारी लगेगी। सबसे पहले आपके ग्राम पंचायत कार्यालय में आपका शिविर लगाया जाएगा, एक कैंप लगाया जाएगा, वहां से आवेदन होगा। यहाँ से आवेदन का आपका जो फॉर्म है उसे आपको प्राप्त करना होगा। आवेदन फॉर्म में मांगी गई सभी जानकारी को सही सही से भरना रहेगा, वो भी मैं आपको आगे दिखाऊंगा। आवश्यक दस्तावेज की कॉपी को फॉर्म भरने के साथ लगाएंगे। फॉर्म की जांच करें और इसे शिविर के कर्मचारियों के पास में जाकर जमा करें। चलिए इसके बाद में देखेंगे अधिकारी आपके फॉर्म को ऑनलाइन सबमिट करेगा, उसके बाद में यहाँ से आपको एक रसीद भी देगा। इस प्रकार से मुख्यमंत्री महिला सम्मान योजना का फॉर्म आप भर सकेंगे। योजना का लाभ प्राप्त करने के लिए आपको फॉर्म भरना होगा। फॉर्म कैसे भरेंगे, ये वाला आपका फॉर्म रहेगा, मैं आपको यहाँ पर लिंक में दे दूंगा। चलिए इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे maiya samman yojana, यहाँ पर आपका नाम लिखेंगे, यहाँ पर पति या पिता का नाम लिखेंगे, यहाँ पर आपका गांव या मोहल्ला लिखेंगे, थाना कौन सा है, वार्ड नंबर कौन सा लगता है, पंचायत कौन सा लगता है, शहर कौन सा लगता है, जिला कौन सा लगता है। एक पासपोर्ट साइज का न्यू फोटो होना चाहिए, सही क्लियर होना चाहिए। यहाँ पर देखेंगे आधार कार्ड नंबर आपको इंटर करना होगा, यहाँ पर आपका जो बैंक खाता नंबर है वो आपको यहाँ पर इंटर करना होगा। यहाँ पर आपका आधार कार्ड खाते से लिंक है या नहीं है उसकी जानकारी यहाँ पर आपको हाँ या ना में देना होगा। दिसंबर 2024 के बाद आर्थिक सहायता प्राप्त करने के लिए लिंक खाता अनिवार्य रहेगा। चलिए इसके बाद में बैंक की डिटेल आपको और अच्छे से भरना है। यहाँ पर आपकी जो शाखा है उसका नाम, आईएफएससी कौन सा है, इसके बाद में यहाँ पर राशन कार्ड नंबर आपको डाल देना। पैन कार्ड वैकल्पिक है, अगर आपके पास हो तो यहाँ पर इंटर करेंगे, अदरवाइज छोड़ दीजिएगा। यहाँ पर देखेंगे आयु क्या लगती है, इसके बाद में जन्म तारीख क्या है, इसके बाद में फिर आपका मोबाइल नंबर आपको यहाँ इंटर करना होगा। शादी हो गई है या नहीं हुई है, आपको यहाँ पर हाँ या ना में आपको जवाब देना है। यहाँ पर आपके जो आवेदिका की स्थिति, तलाकशुदा, परित्यक्ता, इनमें से कुछ है तो आप यहाँ पर इंटर लगाएंगे। अब ध्यान से देखिएगा कि आपके डॉक्यूमेंट जैसे आधार कार्ड हुआ, राशन कार्ड हुआ, बैंक पासबुक हुआ, और यहाँ पर इसमें पहचान पत्र, पैन कार्ड और स्व घोषणा पत्र, ठीक है। तो यहाँ पर हाँ या ना में आपको जवाब ले देना है कि आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट है। यहाँ पर हाँ है मतलब कंप्लीट है तो आपके पास सेकंड वाले ऑप्शन के ऊपर जो, जो चेक बॉक्स है उसके ऊपर राइट का निशान लगाएंगे, अदरवाइज क्रॉस कर देंगे जो आपके पास डॉक्यूमेंट नहीं है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर इंटर कर देना है, इस प्रकार से फॉर्म भरेंगे।
घोषणा पत्र, मैं निष्ठापूर्वक घोषणा करती हूँ कि इसमें उक्त जानकारी में पात्रता रखती हूँ। यहाँ पर तिथि यानी कि डेट डालेंगे और यहाँ पर आगे देखेंगे आपका सिग्नेचर आपको यहाँ पर कर देना है। अगर आप सिग्नेचर नहीं करते हैं तो अंगूठा भी लगा सकते हैं। चलिए इसके बाद में यहाँ पर स्व घोषणा पत्र भी आपको यहाँ पर झारखंड मुख्यमंत्री maiya samman yojana के तहत आपको यहाँ पर एक स्व घोषणा पत्र भी देना होगा। तो इसमें आपका नाम, पिता या पति का नाम, उम्र क्या है आपकी, यहाँ पर गांव कौन सा लगता है, पोस्ट कौन सा लगता है, थाना कौन सा लगता है, पंचायत कौन से लगती है, यहाँ पर आपका जो खंड कौन सा लगता है, जिला कौन सा लगता है और यहाँ पर मोबाइल नंबर आपको इंटर कर देना है। इसके बाद में घोषणा पत्र के बारे में पूरी जानकारी देना होगा कि मैं घोषणा करती हूँ मेरा पति या फिर राज्य सरकार द्वारा, केंद्र सरकार द्वारा, सार्वजनिक या विविध निकाय या स्थानीय या फिर सरकार के द्वारा या किसी भी प्रकार से स्थायी कर्मी, संविदा कर्मी या फिर मानदेय कर्मी किसी भी प्रकार से किसी भी गवर्नमेंट सर्विस में नहीं है और न ही मैं पेंशन धारक हूँ। चलिए इसके बाद में यहाँ पर देखें, मेरे परिवार में कोई भी आयकर दाता नहीं है। मैं महिला बाल विकास या सामाजिक सुरक्षा विभाग या फिर झारखंड रांची के द्वारा संचालित किसी भी सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना का लाभ पूर्व से प्राप्त नहीं कर रही हूँ। इसके बाद मैं कर्मचारी, मैं ईपीएफ खाता धारक नहीं हूँ। मैं वर्तमान अथवा भूतपूर्व में सांसद या विधायक के परिवार या सदस्य में नहीं हूँ। चलिए इसके बाद में यहाँ पर देखें, मेरी पहचान स्थायी प्रमाणीकरण झारखंड मुख्यमंत्री maiya samman yojana के तहत लाभ प्राप्त करने के संबंध में मेरे द्वारा दी गई जानकारी को सत्यापन करने और आधार कार्ड का उपयोग करने के बाद में अधिनियम 2006 के अनुसार इस नियम में मैं अपनी सहमति देती हूँ। इसके अलावा किसी भी प्रकार से कोई भी समस्या आती है तो मैं स्वयं उसकी जिम्मेदार रहूंगी। चलिए इसके बाद में यहाँ पर देखें, उपरोक्त कथन के द्वारा मैं पूरी जानकारी को सत्यता करती हूँ कि मेरे द्वारा पूरी जितनी भी जानकारी दी गई है उन सब के लिए मैं स्वयं जिम्मेदार रहूंगी। इसके अलावा किसी भी प्रकार से कोई भी अगर मैंने कोई गलती की है तो जितनी राशि मुझे दी जाएगी वापस से वसूली जाएगी। यहाँ पर आपका हस्ताक्षर या फिर अंगूठा आपको लगाना रहेगा। अब सत्यापन का जो प्रतिवेदन है उसे भी देख लीजिएगा। आपका नाम, पिता या पति का नाम, आपका गांव कौन सा, शहर कौन सा, थाना कौन सा है, वार्ड नंबर कौन सा है, यहाँ पर आपका शहर या फिर खंड क्या है, जिला कौन सा लगता है, मोबाइल नंबर क्या है। झारखंड मुख्यमंत्री maiya samman yojana के तहत लाभ पाने के लिए सर्वथा मैं योग्य हूँ, मेरी पहचान के द्वारा उम्र मेरी इतनी है। यहाँ पर आपको सब कुछ इंटर कर देना है। यहाँ पर देखेंगे ये दोनों कंफर्मेशन है, इन सबको आपको इंटर कर देना है। यहाँ पर आपका जो है स्वीकृति के लिए आपका सिग्नेचर और ये सब आपको अधिकारी के द्वारा दिया जाएगा। चलिए अब जो रसीद जो दी जाती है ये कंप्लीट होने के बाद में एक रसीद आपको एक पावती दी जाएगी, उसमें भी आपको पूरा फॉर्म तो आपको भरना रहेगा, लेकिन ये रसीद जो है गवर्नमेंट की तरफ से दी जाएगी। आपका नाम, पिता पति का नाम, इसके बाद ग्राम मोहल्ला, थाना कौन सा लगता है, इसके बाद ग्राम कौन सा है, शहर कौन सा है, जिला कौन सा है, मोबाइल नंबर और जो डेट आप फॉर्म भर रहे हैं वो डेट आपको यहाँ पर डाल देंगे। ये हस्ताक्षर आपको नहीं करना है, यहाँ पर उस कर्म, कर्मचारी के द्वारा किया जाएगा। चलिए, वॉइस, एसएमएस या फिर रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर आपको पूरी जानकारी भेज दी जाएगी कि आपका जो फॉर्म है वो कंप्लीट हुआ है या नहीं है, आप सिलेक्शन हुए हैं या नहीं है। तो चलिए यहाँ पर देखेंगे ये कंप्लीट जानकारी हो चुकी है। किसी भी प्रकार की कोई समस्या हो मुझे कमेंट करें। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।